दुखी होकर ही सही लेकिन रूही ने अभीरा को कुछ ऐसा कह दिया है जो उसे नहीं कहना चाहिए था रूही ने अभीरा को काफी कुछ ऐसा कह दिया है जो कहने से पहले रूही को सोचना चाहिए था इन्सानियत के नाते ही सही लेकिन अब जब सोचा नहीं तो क्या ही कहें शो के आगे आने वाले एपसोड में अब आप देखने वाले हैं अभीरा का रिष्टा विद्या से बिगड़ चुका है और विद्या से रिष्टा बिगड़ने के बाद सुधरता हुआ आपको दादी स से नजर आएगा जी हां शो के आगे आने वाले ट्रैक में आप देखने वाले थीर सारे हाई पोल्टेस्ट्रा में जहां अभीरा का रिष्टा दादी सा से सुधरने वाला है और दादी सा डाट चोड़कर इस बार अभीरा को आशिरवात देने वाली है शो के आगे आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे हाई बोल्टी स्ट्रा में जहां दादी सा अभीरा को अपना आशिरवात सौपेंगे दादी सा अभीरा से कहेंगी कि अभीरा की जिंदगी में तुफान आए हैं उन्हें पता है अभीरा की जिंदगी में उसके अतीत ने सब कुछ उजार दिया है उन्हें पता है लेकिन अभीरा को अब बीते हुए कल से बाहर निकलना होगा आगे आने वाले कल के बारे में सोचना होगा शो के अपकमिंग एपिसोड में आप देखेंगे धेर सारे हाई बोल्टेस ट्रामें जहां पर दादी जा अभीरा के सामने कुछ शर्ते रखने वाली है इन शर्तों के साथ ही अभीरा को जिमेदारी सौपने वाली है दादी सा अभीरा से कहेंगी कि अब अभीरा को अपना ध्यान पोदार फर्म में लगाना है अब अभीरा को पोदार फर्म को आगे लेकर जाना है यहां बहुत ही ज्याद के बीच इन सारे ट्विस्ट एंड टरंस के बीच आप देखने वाले हैं धेड सारे हाई वोल्टेस ट्रामे जहां अर्मान और अभीरा की जंदगी बदलेगी और दादी सा की शर्तों को लेकर अभीरा अपने करियर पर ध्यान देगी पोदार फर्म पर ध्यान देगी उसके सीरियल में क्या कुछ होता है देखना होगा